नमस्कार मैं हूँ सिबंक कुसबाहा और आप देख रहे हैं दाखबरदान नियोज जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हर साल एक दिसंबर को वर्ल्ड एट्स डे के रूप में मनाया जाता है तो आई ये जानते हैं क्यों मनाया जाता है विस एट्स डिवस क्या है इस बार के थीम जानते हैं सब कुछ वर्ल्ड एट्स डे मनाने का उद्देज HIV संक्रमन की वज़े से होने वाली महामारी एट्स के बारे में हर उम्र के लोगों के भी जाग रुकता बढ़ाना है सुरुवाती दोर में विस एट्स डिवस को सिर्फ बच्चों और युगाओं से ही जोड कर देखा जाता था जबकि HIV संक्रमन किसी भी उम्र के ब्याति को प्रभावित कर सकता है एचाइबी एक प्रकार के जान लेवा इंफेक्शन से होने वाली गंभीर बीमारी है इसे मेडिकल भासा में फ्यूवन इम्यून डिफिसियंसी वारस यानी एचाइबी के नाम से जाना जाता है दुनिया भर में HIV संक्रमन के प्रती लोगों को जागरूप करने के लिए हर साल एक दिसंबर को वाल्ड एट्स डेम मनाया जाता है डब्लू एचों ने सबसे पहले विस एट्स दिवस को टैस्टिक इस्तर पर मनाने की शिरुवार अगस्त 1987 में की थी एट्स की जागरुपता अभियान से जुड़े जैंस डबल्यू बुन और थौमस नेटर नाम से ही इसके सुरुवात की गई थी किसी भी उम्रे के ब्यक्ति को कर सकता है प्रभावित शुरुवाती दोर में विस एट्स दिवस को सिर्फ बच्चों और युगाओं से जोड़ कर ही देखा जाता था जबकि हएट्स संक्रम और किसी भी उम्रे के ब्यक्ति को प्रभावित कर सकता है इसके बाद साल 1996 में एट्स पर संयुक्त राष्ट ने वैसिक इस्तर पर इसके प्रचार और क्रुसार को काम सम्हालते हुए साल 1967 में विस एट्स अभियान के तहर संचार, रोक थाम और सिच्छा पर काफी काम करना सुरू गया था वाल्ड एट्स डे मनाने का उद्देश HIV संग्रमर की वज़े से होने वाली महामारी एट्स के बारे में हर उम्र के लोगों के बीच जागुक्ता बढ़ाना है एट्स आज के आदनुक समय की सबसे बड़ी स्वास समस्याओं में से एक है यूनिसेप की रिपोर्ड की माने तो अब तक 37 मिलियन से ज़्यादा लोग HIV के सिकार हो चुके हैं जबकि भारत सरकार द्वारा जारी किये गए आकोलों के अनसार भारत में HIV के रोगियों की संख्या लगभग 3 मिलियन के आसपास है अब हम आपको बताएंगी क्या होता है HIV AIDS क्यों मनाते हैं हर साल एक दिसंबर को HIV एक प्रकार के जान लेवा इंफेक्शन से होने वारी गंभीर विमारी है इसे मेडिकल भासा में Human Immuno Deficiency Virus यानि HIV के नाम से जाना जाता है वहीं लोग इसे आम भूल चाल में एक्वार्ड इम्यून डीफोसियंसी सिंड्रों के नाम से जानते हैं इसमें जान लेवा इंफेक्शन ब्यक्ति के सरीर के रोग की प्रतिदोधक छमता इम्यून सिस्टम पर हमला करता है जिसकी वजह से सरीर समान बीमारियों से लड़ने में सच्चम नहीं हो पाता क्या है वर्ड एट्स दे 2021 की थीम या चाईवी.org की वेबसाइट के अनुसार विश एट्स दिवस के लिए इस वर्ड की थीम है असामानताओं को समाप्त करें एट्स का अंत करें वर्ड 2008 के बाद प्रतेग वर्ड की थीम को विश एट्स अभियान की ग्लोबल स्टारिंग कमेटी द्वाराच चुना जाता है खबरों से जुड़े रहने के लिए देख